आज के इस वीरे रेसन में हम सीखने वाले हैं उस्तार तारीखां साब जी का बहुती एडवांस लेवल का तीन उठान जो कहरवा के उठान है और ये उठान लाइट सॉंग्स के साथ बचता है ये उस्तार तारीखां साब जी के तीन बहुती स्पेशल उठान है वीडियो को मैं आगे फीज बढ़ाता नहीं हूँ and higher level, advanced level tabla learning के लिए description box में link दिया हुआ है जहां से आप उस्ताद Zakir Hussain जी का tabla solo का complete detailed 60 video lesson का course है एक साल की validity है उसकी आपके पास वो lesson course रहेगा जिसको देख के आप आप सीख सकते हैं उस्ताद Zakir Hussain जी जो बजाते हैं हर एक composition उस्ताद Tariq Khan साब जी का जो पहला उठान है कि हर्वा का ये उठान है और बहुत ही शांदार उठान high level का उठान जी बजाते हैं उस्ताद Tariq Khan साब जी इस उठान के बोल है तेटे तक्रान, तेटे तक्रान दो बार बजेगा हलका हलका pause के साथ तेटे तक्रान, तेटे तक्रान दोनों में हलका हलका हमने pauses दिया है तेटे तक्रान, तेटे तक्रान उसके बाद तीसरा बार फिर तेटे तक्रान होगा बट कोई pause नहीं होगा क्योंकि इसके साथ कुछ और बोल भी जुड़े हुए है दो बार बजा के चार मातरह होता है उसके बाद अगला Чार मातरह एकटे बजेगा कोई पॉस नहीं है यहाँ पे हमने क्रान मैं खींचा है थोड़ झा उनको तेटे टक्रान फिर तेटे तक्रान तेटे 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 ताके तेटे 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 यहां पर हर बार fingers का movement उल्टे तरीके से तेटे बजेगा यह ताके तेटे को आप end वाला ताके तेटे उल्टे तरीके से भी बिला सकते हैं इस तरीके से तरीके से तक्राम तेटे तक्राम तेटे तक्राम तेटे तक्राम तेटे तक्राम ताके तेटे ऐसे भी कर सकते हैं, फिर ताके ऐसे भी कर सकते हैं, जो आपके हाथ में ज़्यादा एजी लगए, और फिर थेका शुरू होता है, अगला उठान जो उसना तारिखान साप जी बजाते हैं, वो उसमें एक अलग सा स्टाटिंग है, पहला चार मात्रा में तारिखान साप जी कुछ बजाते नहीं है, कई-कई गजलों में उन्होंने ऐसा कर रहा है, पहला चार मात्रा वो बजाते नहीं है, सिर्फ हलका हलका उंगली चलाते हैं, और उस चार मात्रा को वो जाने देते हैं, उसके बाद पांच भी मात्रा से उठान को शुरू करते हैं, तो वही टेकनीक से हम भी इसमें करेंगे, आप लोग आराम से इसको सीखें, आप लोग आराम से बजा सकें, तो पहला चार मात्रा जहां से गाना शुरू होता है, सम से, वहां से चार मात्रा आपको छोड़ना है, माइन में काउंट करना है या फिर एक जैसे टाच देखे कहीं पे भी टाच देखे चार काउंट तक निकालना है एक दो तीन चार जैसे चार काउंट निकला पांच में मात्रा से आपको शुरू करना है तेटे तेटे क्रान तेटे तेटे क्रान तीन मात्रा फिर चौथ ही मात तेटे उल्टा के चार मात्रा हुआ उसके बाद गीत धाना नाना चार मात्रा तेटे टे करान तेटे चार मात्रा अब यह जो उठान है थोड़ा सा बढ़ा हुआ वा श्पीड में बस्ता है इस स्पीड का जो गाना होता है कहरवा के घजल लाइट सॉंग्स उसके साथ यह उठान बहुत ही अच्छा जस्ता है एक दो तीन चार मात्रा छोड़ना है उसके बाद टिक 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 टान टिक टिक गीतक धाना नाना गीतक जो है आपको मैदान हो जाना है गीतक बजाते समय यहां पर आप राइट हैं से यह साउंड कर रहे हैं अन्बाया में गसी देना है बोल गीतक है पर हमें कर साउंड नहीं बजाना है यहां तक क्लोस्ट साउंड रहता है माया का कोई यूजज नहीं होता है इसलिए चार मात्रा क्लोस्ट साउंड में हुआ अब हम एक बार पुठान को किस तरीके से ठीकाट साथ बैठाएंगे उसको देखना है यहां पर याद रखने वाली चीज है कि यह जो उठान है ठेका से डबल स्पीड में बजेगा चार काउन छोड़ना है एंड फिर पांचवी मात्र से बजाना है तो जब गाना शुरू होता है तब आपको समझ में आ जाएगा कि किस स्पीड में है तो हम मांगे चलते हैं गाने का स्पीड है एक, दो, तीन, चार, पार, छे, साथ, आप, एक, दो, तीन, चार मात्रा छोड़ दिया उसके बार बोल तेकर तेकरान तेकर दिखेता है कि धाना ना ना एक, दो, तीन, चार तेकर यह थेकर का स्पीड हुआ जो उठान हमने बजा था इसका डबल स्पीड में पहला चार मात्रा छोड़ के एक, दो, तीन, चार यह था हमारा दूसरा उठान, अब आते हैं हम लोग तीसरे उठान पर, तीसरे उठान थोड़ा सा भड़ा उठान है इस उठान को सीखने के लिए आपको एक चीज़ याद रखना पड़ेगा, इस उठान में दो लै का वेरियेशन है शुरू होता है, स्लो स्पीड से उसके बाद यह फास्टर स्पीड में चेंज हो जाता है तो तीसरे उठान है, तक तेटे तक तेटे तक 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 यह बोल यूज होता है तीसरे उठान के स्टार्टिंग में अब देखी कर सेकेंड उठान में हम जो चार मात्रा छोड़ रहे थे, अब यहाँ पर वो चार मात्रा को भरके उस तारिखा सब्जी बजा रहे है तक तेटे तक तेटे तक तेटे तक तेटे तीन बार बजाना है उसके बाद तक तक बजाना है चार मात्रा तक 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 इसका इंडिकेशन यह होता है कि इसमें आपको जोर्दार नहीं बजाना है यह क्लोस्ट साउंड है और यह सॉफ्ट बजेगा बिकॉज इसके बाद जो उपन साउंड से जो उठान के जो एक्षुल बोल शुरू होंगे वो लाउड प्रकार का होगा यह पहला चार मात्रा उसके बाद तागे तरेगड तक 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 त उसके बाद घितेक, क्रान घितेक इसको मैं और भी स्लो में बता रहा हूं so that it is easy for you to understand and play वरना फास में बताने से फिर वो उतना आसान नहीं होगा आप लोग के लिए समझने के लिए तक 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 अब सिर्फ हम लोग। उठान पार्ड को करते हैं जो फास्ट स्पीड में वास्टता है। तागेतर गड़तक तक तक तड़े गिते क्रान गिते किनार में होगा यह था बड़ा वाला उठान उसा तारीखा सभजी जो हो जाते हैं यह सभी उठान आपके हाथ के लिए बहुत फाइदा बंद रहेगा यह वीडियो लेसन आपको बहुत अच्छा लगा है लाइक जरूर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए जो पहली बार देख रहे हैं और शेर जरूर कीजिए लोगों के साथ जिनको यह तबले का वीडियो लेसन आप शेर करके जिनको फायदा होगा जिनको मुझे सीखना है, मेरा वाट्साप नमर ओपर दिया हुआ है यू कन सार्टी तबला लेर्निंग पर 50% discounted fees और अद्वांस लेवल तबला लेसन्स के लिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है Thank you very much and I'm my pleasure to interact with you through another tutorial.